डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौटाता है। मिलते नहीं सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दूना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। सोहनलाल द्विवेदी जी की इन मोटिवेशन लाइन के साथ आइए आज का हम करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं, जिसमें कि हम सितंबर सेकेंड वीक यानी 7 से 15 सितंबर तक के करंट अफेयर्स कवर करेंगे। और ये जो करंट अफेयर होगा इनका संबंध हमेशा की तरह environment and science and technology area से होगा। इसके डायनेमिक प्लस स्टैटिक दोनों अप्रोच को हम कवर करते हैं ताकि एग्जाम में ज़्यादा बेहतर आप परफॉर्म कर सकें। और हम यहाँ पे इसे अब एक नए फ्लेवर में आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें कि हम अब करंट अफेयर में कुछ ट्रिक्स भी रहते हैं, कुछ एमसीक्यूज, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और कुछ मोटिवेशन भी शामिल किए। इन सभी का एक और केवल एक ही मात्र ऑब्जेक्टिव है, ये है कि आप अपने लक्ष्य तक पहुंच सकें, जिसमें कि जो भी आपको इस कंटेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दिखेंगे, इसमें हम कोशिश करते हैं कि आपको बेहतर से बेहतर कुछ अच्छे तरीके से इसे आप लोगों को परोस सकें, प्रोवाइड कर सकें, ताकि आप अपने लक्ष्य तक पहुंच सकें। तो आज के कंटेंट में हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं आज का जो इम्पोर्टेंट कंटेंट है, और ट्रस्ट मी फ्रेंड्स कि ये सभी के सभी कंटेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जैसे कि सबसे पहला कंटेंट देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान, दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन, ये एक नया रिपोर्ट है जिसको पहले आप नहीं पढ़ते थे। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम, इसका रिपोर्ट आई है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। पेरिस एग्रीमेंट जो 2015 में ऑलरेडी संपन्न हो चुका है, उसके टारगेट्स में भारत का अभी क्या परफॉर्मेंस है, है ना, टिल डेट तक। और सतह से सतह हवा में मार करने वाले missile, quick reaction surface to air missile, and last देख रहे हैं कि जो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है, एनपीटी जिसे कहते हैं, परमाणु अप्रसार संधि। इन सभी कंटेंट को आज के सेशन में हम कवर करेंगे। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सभी फैक्ट को हमको इसमें कवर करना है, ठीक। तो पिछली क्लास में हम फैक्ट को कवर नहीं किए थे, तो आज की क्लास हम फैक्ट से स्टार्ट करते हैं। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये क्या है, आपका नाग मिसाइल है। नाग मिसाइल अक्सर देखो, ये जो चार इमेज देख रहे हैं, चार में तीन इमेज आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, एक बार नहीं कई बार पूछा जा चुका है, ठीक, अलग अलग एग्जाम्स में। अब ये जो नाग मिसाइल है इसे क्या है कहते हैं, तो ये है क्या है, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। Anti tank guided missile ATGM कहते हैं इसे, क्या कहते हैं, ATGM, anti tank guided missile है।
ये इसका रेंज बहुत कम होता है, केवल चार से सात किलोमीटर होता है। अच्छा, इसे हमने फैक्ट का नाम क्यों दिया? क्योंकि इस चारों का आपस में इंटर रिलेशन है, एक दूसरे के साथ संबंध है, तो इस कारण हमने चार फैक्ट को अलग-अलग बताए, इससे अच्छा चारों को हम रिलेट कर लेते हैं। ये जो नाग मिसाइल है, ये इसको मैंने क्या कहा था, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। इसका रेंज कितना है? केवल चार से सात किलोमीटर। अब इसे कौन यूज करती थी? इसे आर्मी यूज करती थी। अब इसका जो एडवांस वर्जन है उसका नाम है हेलीना। हेली का मतलब हेलीकॉप्टर, ना का मतलब नाग, मतलब हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया जाने वाला नाग मिसाइल, जिसमें कि हम ध्रुव हेलीकॉप्टर और रुद्र हेलीकॉप्टर यूज करते हैं। अब ये जो हेलीना आपका मिसाइल है, जो नाग का एडवांस वर्जन है, इसे आर्मी भी यूज करती थी और एयरफोर्स भी यूज करती थी। इसी हेलीना का एडवांस वर्जन का नाम क्या है? ध्रुवास्त्र। और ये ध्रुवास्त्र सिर्फ डेडिकेटेड किसके लिए बना है? एयरफोर्स के लिए बना है। तो हेलीना का एडवांस वर्जन जिसे सिर्फ और सिर्फ क्या एयरफोर्स यूज करती है, उसका नाम क्या है? ध्रुवास्त्र। तो ध्रुवास्त्र भी क्या है? अल्टीमेटली है नाग का एडवांस वर्जन। नाग का एडवांस हेलीना, हेलीना का एडवांस जो है ध्रुवास्त्र। ये बात क्लियर हो गई है आप सभी को, है ना। अब इसे क्या है, एयरफोर्स वर्जन है ये, आ, अब एयरफोर्स ही यूज करती है। अब इधर एक इमेज देख रहे हैं, इसका नाम है नामिका। तो आर्मी क्या है, अपने एडवांसनेस को और बढ़ाने के लिए एक नया जनरेशन लेकर आई और वो अब क्या यूज करती है, नामिका को यूज करती है। ना का मतलब नामिका, नाग, मी का मतलब मिसाइल, सी ए का मतलब, मतलब का का मतलब कैरियर, नाग मिसाइल कैरियर। मतलब एक ऐसे टाइप की अब नाग मिसाइल बताती, बनाती है जो इस नामिका में फिट होती है और अकॉर्डिंगली क्या है, हम उसे लॉन्च करते हैं। तो ये भी एडवांस वर्जन ही है उसका। तो इसका संबंध क्या है, अब आर्मी से हो गया। ये बात सभी को क्लियर हो गई। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, नाग, हेलीना, ध्रुवास्त्र और नामिका। नामिका मतलब नाग मिसाइल कैरियर और हेलीना मतलब हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया जाने वाला नाग मिसाइल। ये बात सभी को क्लियर हो गई। और ये सभी का रेंज अगर देखेंगे केवल चार से सात किलोमीटर है, मतलब बहुत ज़्यादा रेंज नहीं है। क्लियर हो गया आप सभी को। तो चलिए अब आज का हम करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। तो करंट अफेयर के पहला और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट देख रहे हैं, ये एग्जाम के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है टीबी। भारत में ऐसे कई सारे डिसीज हैं जिसको हमको उन्मुक्त करने या उससे मुक्त होने के लिए भारत सरकार बहुत बड़े स्तर पर प्रयास करती है, जिसमें कि राष्ट्रीय स्तर पर टीकाकरण कार्यक्रम चलाए जाते हैं, है ना। उसमें हाल ही में देखते हैं कि भारत क्या है, पोलियो मुक्त जो है राष्ट्र भी बन चुका है। अब बात आ रही है, अगला टारगेट है हम टीबी मुक्त भारत का हम सपना देखे हैं और उस सपने को हम रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए हम इनिशिएटिव स्टार्ट किए हैं। टीबी हारेगा देश जीतेगा, टीबी मुक्त भारत अभियान, जिसमें कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे समझना होगा आपको। जो टीबी मुक्त भारत अभियान है, इसका जो है उन्मूलन, टीबी उन्मूलन किस वर्ष तक करना है? वर्ष 2025 तक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंटेंट। तो टीबी जो है 2025 तक हम टीबी फ्री कंट्री हमको बनना है, ये हमारा टारगेट है। किसका इनिशिएटिव है? स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। और इसमें एक पोर्टल यूज किया जा रहा है, इसे हम कहते हैं निक्षय डिजिटल पोर्टल। ये आप देख रहे हैं निक्षय डिजिटल पोर्टल का संबंध किसके साथ है, पूछा जाएगा आपको एग्जाम में, तो याद रखिएगा टीबी, ठीक है। और ऑनरेबल, अ, जो है प्रेसिडेंट, अ, श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के उनके प्रेजेंस में ये क्या है पोर्टल लॉन्च किया गया। और यहाँ पे देख रहे हैं क्या है, जो निक्षय डिजिटल पोर्टल है इसमें क्या है, ये निक्षय मित्र की पहल की गई है। ये निक्षय मित्र क्या करते हैं, छोटे स्तर पर भी डिसेंट्रलाइज मॉडल पर भी क्या है जाकर जो है टीबी मुक्त भारत के लक्ष्यों को पाने के लिए कार्य करते हैं, जिसमें कि आप देख रहे हैं ब्लॉक, शहरी वार्डों, जिलों और राज्य स्तर पर ये सभी क्या है निक्षय मित्र जाके परफॉर्म करेंगे, वहां जाके उनकी हेल्प करेंगे ताकि जल्दी से जल्दी क्या है टीबी के को जो है हम भारत से क्या है उसे हटा सकें, ठीक है। तो बस इतनी बातें याद रखिएगा। आपका निक्षय मित्र पोर्टल क्या है, निक्षय मित्र, जो है डिजिटल पोर्टल क्या है, निक्षय मित्र क्या है, कब किस वर्ष तक हम इसको क्या करना है, हम इस लक्ष्य को हम हासिल करेंगे। तो ये सभी चीज़ें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नाउ थोड़ा इसका स्टैटिक पार्ट देख लेते हैं। टीबी किससे होता है? टीबी बेसिकली बैक्टीरिया से होने वाला डिसीज है, है ना। आपको पता है टीबी किससे होता है? बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। अब ये जो बैक्टीरिया है इसका नाम आपको पूछा जाएगा, क्या है? इसका नाम है माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। अब इसके लिए कौन सा हमारे पास, आपके पास कौन सा इसका जो है वैक्सीन है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जो बैक्टीरिया है जिसके कारण टीबी होता है, तो टीबी के लिए कौन सा वैक्सीन या क्या है हमारे पास टीका यूज किया जाता है, बता सकते हैं आप। बहुत आसान है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। बीसीजी, बैसिलस कैलमेटी ग्यूरिन, ठीक है, बैसिलस कैलमेटी ग्यूरिन, ये इसका जो है टीका है, वैक्सीन है जो इस टीबी में लगाया जाता है। उसके बावजूद भारत अभी भी टीबी फ्री नेशन नहीं बन चुका है, नहीं बना है, जिसे हम 2025 तक हम इसलिए लक्ष्य रखें, इसे हम हासिल करेंगे। बस इतना सा याद रखिएगा, ये कंटेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है। उसके बाद देखिए हाइड्रोजन से चलने वाली दुनिया की पहली ट्रेन। आप सोच रहे हैं इसमें कौन सी बड़ी बात है, फ्रेंड्स ये बहुत बड़ी बात है। हाइड्रोजन को सबसे पहले याद रखिएगा, ये रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है। यह क्या है? नवीनीकृत ऊर्जा है, क्लीन ऊर्जा है या अक्षय ऊर्जा भी कह सकते हैं उसे।
जिसमें कि पोल्यूशन जीरो हो और वो अपना जो है यूज़ करने के बाद कोई भी वेस्ट ना छोड़े, उसे हम कहते हैं रिन्यूएबल एनर्जी। और वो क्या है, एटमॉस्फेयर में बहुत मौजूद है, उसकी पूर्ति तुरंत हो जाती है, वो भविष्य में समाप्त भी नहीं होगी, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। अब ये हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन क्या है, उनके कई सारे टाइप्स भी हैं। मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं कि हाइड्रोजन के कितने आइसोटोप होते हैं, कितने समस्थानिक होते हैं, वो तो आप जानते ही हैं कि प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइट्रियम होता है। लेकिन यहाँ पे बात होती है कि हाइड्रोजन को हम एज ए फ्यूल यूज़ करें, ईंधन के तौर पे यूज़ करें। इसमें चूंकि ये अक्षय ऊर्जा है, क्लीन ऊर्जा है, स्वच्छ ऊर्जा है, तो इसी को यहाँ पे यूज़ करते हैं। और एक बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है। भारत भी क्या है, भविष्य में हाइड्रोजन को यूज़ करेगा, इसलिए नेशनल हाइड्रोजन मिशन एनएचएम की जो है ऑलरेडी हमारे पास उसका गठन किया जा चुका है, जिसको हमने प्रीवियस के करंट अफेयर में ऑलरेडी कवर किया था। तो हाइड्रोजन से चलने वाली पहली ऐसी ट्रेन, उसका नाम वो किसने, कौन से कंट्री ने किया है, जर्मनी ने किया है। तो ये जो जर्मनी है, याद रखिएगा, हाइड्रोजन से चलने वाली दुनिया की पहली ट्रेन है। फ्यूचर में ऐसा होगा कि हम हाइड्रोजन को भी कार या फिर बाइक बाइक वगैरह में हम यूज़ कर सकेंगे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी इसे यूज़ किए जा सकेंगे। अब चूंकि इसकी जो जर्नी स्टार्ट हो ही चुकी है ट्रेन के तौर पर, तो ये टेक्नोलॉजी आने में या आने वाले समय में हम डेफिनेटली इसे जल्दी ही यूज़ करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो यूज़ किया जाता है किसे, देखो ग्रीन हाइड्रोजन बेसिकली यूज़ किया जाता है, जिससे हम क्या करते हैं, किसी भी रिन्यूएबल एनर्जी के द्वारा उस एनर्जी को यूज़ करते हुए जल का इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं, जल का इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं और उसमें हाइड्रोजन को और ऑक्सीजन को सेपरेट कर लेते हैं, और जो हाइड्रोजन प्राप्त किया जाता है उसे हम कहते हैं ग्रीन हाइड्रोजन कहते हैं। इसे हम यूज़ करेंगे। तो ग्रीन हाइड्रोजन यूज़ करते हैं, पहले उसे इलेक्ट्रोलिसिस के लिए एनर्जी बहुत लगती है, और वो एनर्जी कहाँ से प्राप्त होगी, हम कोई भी रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी ले लीजिए, विंड एनर्जी ले लीजिए, आ, आप लाइक और भी आपके सोलर एनर्जी ले लीजिए, उसके बाद इलेक्ट्रोलिसिस कर लीजिए। जैसे ये इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं, देखो ये हाइड्रोजन है, आ, यहाँ से हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन प्रोड्यूस हो रहा है, और बेसिकली इसमें क्या है, चूंकि ऊर्जा का पहले यूज़ करेंगे इसलिए हम यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी का पहले यूज़ करके इन्वॉल्व करते हुए जल का इलेक्ट्रोलिसिस करेंगे वाटर का, उसके बाद जो हाइड्रोजन निकलेगा उसे हम यूज़ करेंगे और वो क्या है, ग्रीन हाइड्रोजन होगा। उसी प्रकार ब्राउन हाइड्रोजन एक होता है जिस जिसमें हम कोयले को यूज़ करते हैं ब्राउन हाइड्रोजन प्राप्त करते हैं। इसमें कुछ एमिशन जरूर होता है, याद रखिएगा, है ना। ग्रीन में कुछ नहीं होता, इसलिए हम उसे बहुत ही क्लीन एनर्जी मानते हैं। उसी प्रकार ग्रे हाइड्रोजन एक प्राप्त होता है जो नेचुरल गैस से हमको प्राप्त होता है, उसकी मदद से हम इसे प्राप्त करते हैं। और ब्लू हाइड्रोजन जो है आपके, ये भी नेचुरल गैस की मदद से ये ब्लू हाइड्रोजन प्राप्त करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट है ग्रीन हाइड्रोजन। बाकी किससे कौन सा सोर्स होता है, लाइक किसकी मदद से ये हाइड्रोजन प्राप्त किया जाता है, तो अकॉर्डिंगली आप यहाँ नोट कर सकते हैं। ग्रीन तो आपका वाटर के इलेक्ट्रोलिसिस से, ब्राउन जो है कोयले से, उसके बाद ग्रे जो है नेचुरल गैस से, और आपका ब्लू हाइड्रोजन भी नेचुरल गैस से। क्लियर हो गया आप सभी को? तो ये बस याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, है ना। चलिए अब बात करते हैं राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम। ये एक ऐसा आप एक नया कंटेंट कंटेंट देख रहे हैं जो पहले आप किसी किताबों में या कहीं पे नहीं देखा करते थे, क्योंकि ये इस टाइप का प्रोग्राम जो है रिसेंटली लॉन्च किया गया वर्ष 2019 में। और 2019 और 20 का जो समय आप देखें ऑलरेडी खासकर 20 और 21 का आधा समय कह सकते हैं, जब कोविड काल में सब चीज़ें जो हैं ऑलरेडी सब चीज़ें थम सी गई थी, तो बहुत कुछ ऐसा हम नहीं देख पा रहे थे। अब जो बात आती है कि राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता प्रोग्राम, ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत हम अब एवरी ईयर क्या मनाएंगे, 7 सितंबर को स्वच्छ वायु दिवस मनाएंगे, क्लीन एयर डे मनाएंगे। आप सोच रहे हैं ये कौन सा डे आया, पहले तो हम कभी नहीं पढ़े, तो याद रखिएगा ये इनिशिएटिव नया है, यूनाइटेड नेशन का है। यूनाइटेड नेशन का जो है नया इनिशिएटिव है, वर्ष 2019 में ये प्रस्ताव लाया गया था और 20 और 21 दो ही साल तो हुआ है, अभी 2022 में है, तो इस कारण ऊपर से वो समय जो है कोविड का समय बीत गया, इसलिए आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कंटेंट इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि 7 सितंबर को क्लीन एयर डे सेलिब्रेट किया जाता है, जिससे कि भारत सरकार की ministry of environment forest and climate change या भारत सरकार की पर्यावरण मंत्रालय कह लो शॉर्ट में, इनका इनिशिएटिव जो है लिया गया था और ये स्वच्छ वायु दिवस जो है अब 7 सितंबर को इस वर्ष भी मनाया गया। ठीक है, एक्चुअल में ये रेजोल्यूशन कहाँ से लिया गया था, ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था, यूनाइटेड नेशन के सेवेंटी फोर्थ मीटिंग में, जिससे अब क्या है पूरे जितने भी यूनाइटेड नेशन के मेंबर हैं सभी के द्वारा ये अब सेलिब्रेट किया जाएगा। और इस वर्ष का जो थीम था द एयर वी शेयर, हवा जिसे हम साझा करते हैं। क्लियर हो गया? तो ये बात ध्यान रखिएगा। और जो पूरे देशों के द्वारा, विभिन्न देशों के द्वारा इस 7 सितंबर को क्या नाम दिया गया है, international day of day of clean air for blue sky. Blue sky का मतलब ये होता है कि नीला आकाश, मतलब वो पूरा एटमॉस्फेयर क्लीन रहे तभी नीला आकाश दिखता है। जैसे कि कोविड पीरियड में जब सब चीज़ें थम सी गई थी तो जो है दिल्ली वाले एरिया से, दिल्ली के जो है आसपास के एरिया से हिमालय पर्वत क्लियर दिख जाता था क्योंकि पोल्यूशन जीरो था, है ना। उसके बाद जैसे जैसे वापस से सब चीज़ें जो है नॉर्मल हुई तो वापस पोल्यूशन का लेवल ऐसा बढ़ गया तो फिर कुछ दिखाई नहीं देता था। ठीक है, तो आपको ब्लू स्काई तभी दिखाई देगा जब एटमॉस्फेयर क्लियर रहे। ये बातें बस आपको याद रखनी है। अब इस रिपोर्ट की कुछ बातें, फैक्ट आपको याद रखना है। ठीक है, रिपोर्ट थोड़ा सा बड़ा है लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट आप याद रखिएगा क्योंकि ये रिपोर्ट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट को मैंने हाईलाइट कर दिया आपकी सुविधा के लिए। तो देखिए टोटल 131 शहरों में जो है इस NCAP है ना, राष्ट्रीय जो है ये वायु गुणवत्ता जो कार्यक्रम है, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम है, इसमें हम देखते हैं कि 131 शहरों को शामिल किया गया था, जिसमें कि 95 ने इसमें क्या है, सुधार किया है। ठीक है, 20 ऐसे शहर हैं जो पिछले 2017 की तुलना में, मतलब उस समय भी जो हमारा पोल्यूशन का लेवल था, रिपोर्ट भले नहीं आई है, रिपोर्ट जो नहीं आई है वर्ष 2021-22 में जो रिपोर्ट आई है वो इस 17 के प्रदूषण लेवल से क्या है, इसमें सुधार किया गया है। इनका जो वायु गुणवत्ता मानक है 60 माइक्रोग्राम से क्या है, उसको टारगेट को प्राप्त किए हैं। जनरली 80 माइक्रोग्राम जो होता है ना, उससे नीचे लाओगे ना तो उसके बाद क्या है, पोल्यूशन का लेवल कम माना जाता है। ठीक, बस याद रखिएगा। अब कुछ बातें आपको समझनी है कि वाराणसी जो है सबसे अच्छा सुधार करने वाला ऐसा जो है सिटी है। ठीक, इसके अलावा जितने भी महानगर हैं, बड़े-बड़े महानगर, दिल्ली जो चारों बड़े-बड़े, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, इसके अलावा बेंगलुरु, हैदराबाद, ये सब ने अच्छा परफॉर्म किया है। इवन नोएडा और कुछ और कंट्री स्टेट देख रहे हैं, सॉरी सिटी देख रहे हैं, ये सब ने भी अच्छा परफॉर्म किया है। यहाँ पे उतनी कुछ खास बात है नहीं। पहला ये याद रखेंगे, फिर यह याद रखेंगे। अब जो है जिन्होंने बैडली परफॉर्म किया है, जो खराब परफॉर्म किया है, उसमें हमारा छत्तीसगढ़ का भी एक सिटी है, उसके कारण भी है। लेकिन सबसे जो वर्स्ट परफॉर्मेंस है, सबसे खराब परफॉर्मेंस है, वो है मध्य प्रदेश का। तो मध्य प्रदेश के टोटल 7 शहर को शामिल किया गया था। ठीक है, ये बात समझ पा रहे हैं। 131 शहरों में मध्य प्रदेश के 7 शहरों को शामिल किया गया है, जिसमें कि हम देखते हैं कि 6 के परफॉर्मेंस में क्या है, आप बहुत गिरावट देख रहे हैं। ये सभी जो है मध्य प्रदेश के राज्य हैं, भोपाल, देवास, इंदौर, जबलपुर, सागर, उज्जैन। इसे याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस साथ में 6 जो है बैडली परफॉर्म, परफॉर्म थे। और छत्तीसगढ़ से जो है कोरबा का परफॉर्मेंस बहुत ख़राब है, ताकि क्योंकि यहाँ पे एनटीपीसी के प्लांट हैं, टेन, 10 जो है ऐसे थर्मल पावर प्लांट है। ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश सबसे बैडली परफॉर्म जो है स्टेट रहा, और जो है इसके साथ में 6 जो है इस प्रकार बैडली परफॉर्म किए, है ना। तो हम देखते हैं कि उधर जो है हम अच्छे परफॉर्म करने वाले कितने सिटी देखे, 95 में सुधार किया है, और यहाँ पे देखते हैं कि 27 ऐसे जो है शहर हैं जिन्होंने बैडली परफॉर्म किया है। ठीक है, वायु गुणवत्ता में गिरावट आई है। कुछ और राज्यों में ये कंटेंट आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट तो है नहीं, फिर भी आपकी सुविधा के लिए ये देख रहे हैं। पश्चिम बंगाल में हावड़ा, दुर्गापुर, महाराष्ट्र में औरंगाबाद और ठाणे, बिहार का गया शहर, गुजरात में राजकोट, बड़ोदरा, भुवनेश्वर जो है उड़ीसा का, और पटियाला पंजाब का, और जम्मू में भी क्या है यहाँ पे गिरावट देखी गई। ठीक है, ये एनसीएपी का रिपोर्ट है, नया रिपोर्ट है, थोड़ा अच्छे से आप इन बातों को जरूर नोट कीजिएगा। ठीक है, पहले ऐसे रिपोर्ट नहीं आया करते थे।
अब बात करते हैं कि इसमें कुछ खास बात क्या है। जब हम एयर पोल्यूशन की बात कर रहे हैं तो क्यों ना थोड़ा बहुत कुछ इसकी क्रोनोलॉजी को समझ लें स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। दो मिनट में इसे समझ लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या है, यहाँ पे क्रोनोलॉजी समझना पड़ेगा कि पूरे भारत में पहली बार पर्यावरण को लेकर जो हम जो है जागरूक हुए और पहली बार कोई ऐसा एक्ट हम बनाए वो था 1974, जिसमें कि हम जल प्रदूषण को टारगेट रखे थे। जल प्रदूषण यहाँ पे देख रहे हैं 1974, ये क्या था, जल प्रदूषण को लेकर था। जो बड़े इतने, ये पूरी क्रोनोलॉजी है, लेकिन वो जो इंपॉर्टेंट ईयर है उसे याद रखिएगा कि जल प्रदूषण को लेके कौन, भारत सरकार ने कब एक्ट बनाया, 1974। इसके बाद देखते हैं आपके वायु प्रदूषण के लिए कब बनाया, 1981। तो ये बात हैरान करने वाली है कि जल प्रदूषण उस समय हावी ज़्यादा था rather than the water air pollution. तो जल प्रदूषण के लिए पहले एक्ट बना, उसके बाद जो वायु प्रदूषण के लिए बना, है ना। उसके बाद 1986 का आप, आप सभी को पता है Environmental प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, है ना, आपका ये 1986 वाला है ना, पर्यावरण जो एक्ट बना था, पर्यावरण जो है अधिनियम बना था 1986 वाला, ये भी एनवायरनमेंट के अंदर ये सब चीज़ें ले लिया गया था। बाकी आप 1994, 1998 में भी इनिशिएटिव लिए गए थे, 1998 में भी लिए गए थे। बहुत सारे पॉइंट हैं जिसमें एनवायरनमेंट के अलग अलग एंगल थे, लेकिन याद रखिएगा फिर से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर आता है नाइनटीन सॉरी दो हज़ार चौदह। दो हज़ार चौदह में एक ऐसा इंडेक्स बनाया गया पहली बार जिसे हम कहते हैं ए क्यू आई, और ये ए क्यू आई भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आठ ऐसे एनवायरमेंट पॉल्यूटेंट को जो है इसमें शामिल करते हैं, जिसके आधार पर आप कह सकते हैं कि किसी एरिया में पॉल्यूशन कितना है, ठीक है। तो ये जो आठ पॉल्यूटेंट के नाम आपके राष्ट्रीय स्तर के एग्जाम में भी पूछे गए हैं, राज्य स्तर के में भी पूछे गए हैं। अब इसे हम अलग तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन याद रखिएगा ये ए क्यू आई के आठ पॉल्यूटेंट को आप अगर जान लें, इसे किसी भी ऐसे राइटिंग में, किसी भी कंटेंट में आप इसे इन्वॉल्व कर सकते हैं। और एक्चुअल में ये तो सीधा एमसीक्यू फॉर्म में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, एक बार नहीं कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इसमें देखिए कि जो ए क्यू आई के अंदर जो है कितने पॉल्यूटेंट शामिल किए जाते हैं, आठ पॉल्यूटेंट, आठ प्रदूषक शामिल किए जाते हैं। तो इसे याद रखना भी बहुत आसान है। देखिए चार प्लस चार के फॉर्म में इसे याद रखिएगा। ऑक्सीजन के जितने पॉल्यूटेंट हैं, जैसे कि आप देखते हैं सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है, उसके बाद देखते हैं ओजोन, और उसके बाद देखते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। ये क्या है आपके चार प्रदूषक हो गए, इधर फोर हो गया, फिर से इधर फोर देखिए तो उसमें एक आता है अमोनिया, ठीक है, अमोनिया एक आ जाता है। इसके बाद देखते हैं लेड आ जाता है, ठीक है, प्लम्बम जिसे हम कहते हैं। इसके बाद देखते हैं कणिकी पदार्थ पर्टिकुलर, पर्टिकुलेट मैटर 2.5, और पर्टिकुलेट मैटर जो है 10। ठीक है, ये जो पर्टिकुलेट मैटर 2.5 है बहुत ही सूक्ष्म कणिकीय पदार्थ है, ये भी बहुत नुकसानदायक है। ये जो एनसीएपी में खास फोकस किया गया है, बीच बीच में देखिए 2009 पर्टिकुलरली जो है डेडिकेटेड था पर्टिकुलेट मैटर 2.5 को, उसी में इसको ऐड किया गया, पहले इसे पॉल्यूटेंट नहीं मान रहे थे। ठीक है, इस कारण जो है 2014 में इसे शामिल किया गया। बाद में इसमें देखते हैं कि आने वाले जितने भी इसमें देख रहे हैं कि ये जो सभी पॉल्यूटेंट को खास तौर पर ध्यान दिया गया है। अब ये जो है बाकी क्रोनोलॉजी देख रहे हैं, वर्ष 2024 तक यहाँ पे अगर देखें तो इसी पर्टिकुलेट मैटर 2.5 का जो लेवल है उसको 2017 के लेवल से भी हम 20 से 30% तक कम करने का ये हम टारगेट रखें, क्योंकि ये बहुत हार्मफुल है। हार्मफुल तो सभी के सभी पॉल्यूटेंट है, लेकिन यहाँ पे वो ज़्यादा हार्मफुल वाली बात आ रही है। ठीक है, बस इतना याद रखें, इस कंटेंट से काफ़ी है। तो ये बातें आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अच्छे से आप नोट करिएगा। 8 प्रदूषक हैं जिसके आधार पर किसी भी एरिया में पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन को मापा जाता है। जैसे आप ठंड के दिनों में देखते हैं दिल्ली और एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन वाले एरिया में ये प्रॉब्लम बहुत देखने को मिलती है, तो इन्हीं को आप देखा जाता है। अगर आप किसी भी जो बड़े सिटी के कलेक्ट्रेट परिसर में भी जाएंगे तो आपको ये सब के जो है आपको वैल्यू देखने को मिल जाएगा। ठीक है, चाहे वो Raipur हो, बिलासपुर हो या अलग-अलग क्षेत्रों में। तो इन जो हैं जो आप लाइक कह सकते हैं ये AQI के जो अलग-अलग पॉल्यूटेंट है इनका लेवल वहाँ पे दिख जाएगा। ठीक है, तो ये बातें वो डिस्प्ले भी हो रही होती हैं डिजिटल बोर्ड में, क्योंकि ये ऐसा जो है ऑलरेडी ऊपर से आदेश है कि हर राज्य में पॉल्यूशन का स्तर, जो सिटी में पॉल्यूशन का स्तर जो है एक प्रकार का, उसे मापा जाए। ठीक है, अब यहाँ पे देख रहे हैं ये अंटार्कटिका का जोन है, आप देख रहे हैं ग्लेशियर इसमें मेल्ट हो रही है और ये जो मेल्ट होना, ये जो पिघलना का जो स्तर है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। इसका कारण क्या है? Global warming. इसका कारण global warming, global warming means कि वैश्विक तापन, जिसमें कि कार्बन के एमिशन के कारण या कार्बन के ज़्यादा उत्सर्जन के कारण इसका तापमान धरती का बढ़ रहा है, जिसके कारण जो है ध्रुवीय क्षेत्र के पोलर रीजन से सभी क्या हैं आपकी ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं। ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। अब इसमें कुछ ऐसी बातें जिसको हम समझना है कि इससे संबंधित एक आपके ग्रीन हाउस गैस के एमिशन से रिलेटेड कुछ ऐसे इंटरनेशनल लेवल पे यूनाइटेड नेशन का इनिशिएटिव है, जिसे हम सबसे पहले जानते थे क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल में संशोधन भी किया गया था। अब क्योटो प्रोटोकॉल अब प्रभावी नहीं है, उसका स्थान किसने ले लिया है? पेरिस एग्रीमेंट ने ले लिया है। अब जो है ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को रोकने के लिए ज़्यादा प्रभावी हमारे पास जो यूनाइटेड नेशन का सम्मेलन है, जिसके तहत जो है कुछ ऐसे एग्रीमेंट किए गए हैं लगभग लगभग 200 देशों के द्वारा, 197 प्लस देशों के द्वारा, वो है पेरिस एग्रीमेंट। और इस पेरिस एग्रीमेंट की कुछ बातें आपको एग्जाम के लिहाज से याद रखनी है और भारत का परफॉर्मेंस थोड़ा याद रखना है।
2015 में जो इससे स्टार्ट किया गया था, उसके बाद टिल डेट तक हम देखते हैं कि पेरिस एग्रीमेंट कब हुआ था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 21 के जो है आपके मीटिंग में। सीओपी का मतलब जितने भी देशों के समूह को हम क्या कहते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कहते हैं। पार्टी मतलब देश है वहां पे। और 21वें जो है 2015 में ये हुआ था, ठीक है, तो इसके 21वें मीटिंग में हुई थी। अब बात यहाँ समझिए कि ये जो 21वें मीटिंग में आप देख रहे हैं यहाँ पे हुआ था 2015 में। अब इसको लेकर जो है वैश्विक स्तर पर कुछ ऐसे लक्ष्य रखे गए कि जैसे आप एक नाम सुनते हैं ना, औद्योगिक इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन या औद्योगिक क्रांति। औद्योगिक क्रांति जो है खासकर ब्रिटेन और यूरोपियन कंट्रीज में आया था, उससे पहले जो है पर्यावरण का जो स्तर था बहुत क्लीन था। औद्योगिक क्रांति आई ही इसलिए थी क्योंकि बहुत सारे मशीन्स आए, तो मशीनीकरण हो गया, पोल्यूशन भी हुआ और है ना खासकर कपड़े उद्योग और बहुत सारे ऐसे जो है बहुत तेज़ी से बढ़ने लगे इंडस्ट्री। और उसको एक हम मानक यहाँ के तौर पे मान लेते हैं कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के पहले के स्तर से हम जब पर्यावरण काफ़ी स्वच्छ था, है ना, वहाँ पे धरती का तापमान भी कम हुआ करता था, उसे एक मानक मान लेते हैं और उससे हम नीचे लाने का यहाँ पे टारगेट रखें। इसे शब्दों में अगर कहा जाए तो शब्दों में कहा जाए तो पूर्व औद्योगिक स्तर की तुलना में ग्लोबल वार्मिंग के को जो है 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे लाना, मतलब लगभग लगभग one five, one point five degree Celsius तक नीचे लाना। उस समय जो ग्लोबल वार्मिंग था, उस समय जो तापमान था, उससे 2 डिग्री नीचे यानी कि लगभग लगभग 1.5 डिग्री सेल्सियस तक हमको नीचे लाना है। ये हमारा ऑब्जेक्टिव है। ये कैसे हासिल करेंगे तो कार्बन एमिशन यानी कि कार्बन के उत्सर्जन को हमको रोकना पड़ेगा। तो इसके लिए बहुत सारे इनिशिएटिव लिए हैं। वर्ष 2050 तक हम नेट कार्बन एमिशन जीरो करने वाले हैं, ये लक्ष्य रखा गया है। और जितने भी सिग्नेटरी कंट्री हैं, जितने भी लक्ष्य, अ, सा-, आपके इसमें कह सकते हैं, जितने भी सिग्नेटरी मतलब साइन करने वाले जो देश हैं, हस्ताक्षरकर्ता समूह हैं, उनका भी ये क्या है, नैतिक कर्तव्य है और उस लक्ष्य को प्राप्त करें। डोनाल्ड ट्रंप के जब उनका प्रेसिडेंट काल आया तो उस समय क्या है, पेरिस एग्रीमेंट से अपना हाथ खींच लिए थे, क्योंकि उनका ऑब्जेक्टिव था कि हम इसे मानेंगे नहीं और हम अपना ग्रोथ डेवलपमेंट को प्रायोरिटी में रखेंगे, कार्बन एमिशन की जो हो हम उसको जो है उतना प्रायोरिटी नहीं देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बात रखिएगा, समझिएगा कि पेरिस एग्रीमेंट की बातें जो एग्जाम में राष्ट्रीय स्तर पर भी पूछी जा सकती हैं, ध्यान रखिएगा। एक ग्लोबल क्या है ट्रीटी है जिसमें कि 197 प्लस कंट्री, लगभग 200 देश हैं, जिसका ऑब्जेक्टिव क्या है, आपके ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को रोकना, क्लाइमेट चेंज को क्या है कंट्रोल करना, ठीक है। वर्ष 2050 तक नेट कार्बन एमिशन जीरो रखना। अब भारत का इसमें अभी वर्तमान में परफॉर्मेंस देखा जाए तो इसके यह अनुपालन में हम कितना इसमें परफॉर्म किए हैं तो उसमें फिफ्थ रैंक हमको मिला है टिल डेट तक, ठीक है।
इस वर्ष का जो रिपोर्ट आया है और इसमें हमारा जो एम्बिशन है, हमारी जो महत्वाकांक्षा है, उसमें हिसाब से हम चौथा स्थान रखे हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, पांचवा और चौथा, ये क्या है, लेटेस्ट हमारा ये रिपोर्ट है। अब इसमें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 की बातें ऑलरेडी हमारे एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं विगत वर्ष के cgpsc एग्जाम में। अब यहाँ पे बात होती है कि उसे पूछा क्यों गया था, क्योंकि उसका संबंध भी इसी पेरिस एग्रीमेंट के साथ था। ये जो ऑब्जेक्टिव लक्ष्य देख रहे हैं ये भी आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। तो पेरिस एग्रीमेंट बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है। इसके आधार पर अभी जो है हम अपने क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन जो है को रोकने के लिए जो लक्ष्य निर्धारित किए हैं उसे हम हासिल करेंगे। अब इसे कैसे हासिल करेंगे? तो हासिल करेंगे तब जब हम ज़्यादा से ज़्यादा हमारा जो एनर्जी है, हमारी जो ऊर्जा ज़रूरतें हैं, उसे हम रिन्यूएबल ऊर्जा स्रोतों से प्राप्त करें। रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी जिसे हम कहते हैं क्या क्या है, जैसे नवीनीकृत ऊर्जा स्रोत, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आपका सोलर एनर्जी है, ठीक है, ये सोलर एनर्जी, ये ऊपर देख रहे हैं ये क्या है आपके पवन चक्की देख रहे हैं, विंड एनर्जी है। तो दो बड़ी बड़ी चीजें भारत सरकार भी इस पर फोकस कर रही है और इसी कारण एग्जाम में भी पूछा गया था कि वर्ष 2030 तक भारत अपनी कुल ऊर्जा जरूरतों का, ठीक है, कुल ऊर्जा जरूरतों का एक बड़ा सा भाग क्या है आपके रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त करेगा। और याद रखिएगा 2030 तक भारत का अपना रिन्यूएबल एनर्जी जो टारगेट है वो कितना है, 500 गीगावाट है, 500 गीगावाट, यही एग्जाम में पूछा था आपकी पीएससी में, ठीक है। और वर्ष 2022 तक क्या था ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि वर्ष 2022 में हमारे पास क्या रिन्यूएबल एनर्जी के क्या टारगेट थे और हम अभी कहाँ पे हैं, क्योंकि ये वर्ष 2022 है, एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, वो भी गीगाबाइट में है और बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है इस साल के लिए, ठीक। दो हज़ार पचास, दो हज़ार तीस का मैंने बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं हम कुछ और कंटेंट की ओर, जिसमें कि यहाँ पे देख रहे हैं कि डीआरडीओ ने एक ऐसी मिसाइल बनाई है जो ऑटोमेटिक मिसाइल है, सरफेस टू एयर है, बहुत ही क्विक रिएक्शन करके क्या करता है, परफॉर्म करता है। भारत के पास ये टेक्नोलॉजी पहले पास नहीं थी। देखिए ये क्या है, इसकी खास बात क्या है, ये इसका फुल फॉर्म पहले समझ लीजिए। इसका फुल फॉर्म है क्या है, quick reaction surface to air missile, QRSAM कहते हैं। अब सरफेस टू एयर मिसाइल वाले तो हैं बहुत सारे, लेकिन ये क्विक रिएक्शन वाला है। अगर कोई मोबाइल प्लेटफॉर्म, मतलब आप किसी में जगह पे जा रहे हैं और आपको दुश्मन टारगेट करके रखी है, और यहाँ पे अगर हम देखते हैं कि आपके साथ QRSAM आपके पास है, लॉन्चर की मदद से आप चल भी रहे हैं ट्रक में या कहीं पे मोबाइल भी है, मोबाइल का मतलब मूवमेंट कर रहे हैं, ठीक, तो उसके बावजूद क्या करती है, यह बहुत क्विक तरीके से परफॉर्म करती है और 25 से 30 किलोमीटर क्या रेंज है, ऑटोमेटिकली है और बहुत आसानी से सभी क्षेत्रों में, मतलब पूरा 360 डिग्री पर ये कवरेज होता है, है ना। डीआरडीओ ने इसे डेवलप किया है। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर पता है आप सभी को, न्यू दिल्ली है। तो ये डीआरडीओ ने डेवलप किया है। ये हमारे पास सरफेस टू एयर तो था, लेकिन क्यूआरएसएम नहीं था और दूसरा क्या ऑटोमेटिक नहीं था, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये भी बहुत बड़ी चीज़ है। अगर हम अपना डिफेंस का प्रोडक्शन बढ़ाएंगे तो फ्यूचर में हम अपना डिफेंस एक्सपोर्ट भी कर सकेंगे। जिस दिन हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट बढ़ा, भारत जो है जो विकसित राष्ट्र बनने की दिशा में है, तो वो बहुत तेज़ी से वो उसमें क्या है इसका कंट्रीब्यूशन होगा, ठीक है। मतलब भारत जो है अपने बहुत बड़ा जो बजट का बहुत बड़ा हिस्सा जो है रक्षा उत्पादों को आयात करने में ही खर्च कर लेता है। तो अगर हम निर्यात करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, तो बहुत ज़्यादा हमारे पास ये पैसे की बचत होगी, जिसका उपयोग हम डेवलपमेंट और ग्रोथ में कर सकेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हमारे पास आ गया परमाणु अप्रसार संधि। परमाणु अप्रसार संधि जिसे हम कहते हैं नॉन प्रोलिफरेशन ट्रिटी। कुछ ऐसे ट्रिटी का नाम है, आज की स्लाइड में हम देखेंगे, आपको यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग सा फैक्ट देखने को मिलेगा कि नॉन प्रोलिफरेशन ट्रिटी क्या था। जो विकसित देश हैं उन्होंने सबसे पहले क्या है अपना खुद का न्यूक्लियर बम बना लिया। अब दुनिया के बाकी कंट्री को नहीं बनाने देंगे ऐसा कह के उन्होंने एक ट्रिटी बनाई, ठीक है। और उसमें क्या देखते हैं कि उस एनपीटी में जितने भी सिग्नेटरी मेंबर हैं, हस्ताक्षरकर्ता समूह है, देश हैं, वो क्या है बाध्य हो जाएंगे, वो नहीं बना पाएंगे। तो ये जो एनपीटी है इसमें भारत ने साइन नहीं किया है, that's why Bharat ने क्या है पहला पोखरण वन 1974 में किया और पोखरण टू जो है 1998 में किया, ठीक है। ये बात आपको याद आ रही है। तो आप यहाँ पे इस बात को समझिए, ये एनपीटी की जो है एक मीटिंग हुई है अभी इसे पिछले वीक में ही, जिसमें हम देखते हैं एक रिव्यू जो है सबमिट था, जिसमें कि हम एक समीक्षा कर रहे थे। कहाँ पे आयोजित हुआ था? न्यूयॉर्क में आयोजित हुआ था। आपको पता है रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा था, तो रूस ने आपत्ति इसमें दर्ज की और बिना किसी रिजल्ट के ये क्या समाप्त हो गया। तो यहाँ पे इस ट्रीटी का कुछ, इस मीटिंग का कोई ऑब्जेक्टिव तो था नहीं, लेकिन इसका जो है कुछ न्यूज़ आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले याद रखिएगा, ये जो एनपीटी है, एनपीटी मतलब परमाणु अप्रसार संधि, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, ठीक है, जिस क्या है एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जिसमें कि हम जो है परमाणु हथियार, न्यूक्लियर वेपन को जो है उसके प्रसार को रोकना, वेपनाइजेशन को, है ना, आर्मामेंट, डिसआर्मामेंट, यानी कह सकते हैं परमाणु हथियारों के जो है प्रसार को रोकना, उसके एक्सपांशन को रोकने के लिए ट्रीटी था।
मतलब डिसआर्मामेंट को बढ़ावा देना था, ठीक है। तो ये बात समझ में आ रही है। और न्यूक्लियर एनर्जी का हम क्या है, शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए हम यूज करेंगे, ऐसा इस ट्रीटी में बात कही गई है, है ना। और वही है डिसआर्मामेंट के लक्ष्य को हमको प्राप्त करना, निशस्त्रीकरण के लक्ष्य को प्राप्त करना। अब पांच ऐसे देश है दुनिया के जिन्होंने क्या है इस पे साइन नहीं किया है। क्या आप पांचों का नाम बता सकते हैं? पेयर में आप याद रखिएगा, ठीक है। जैसे इंडिया और पाकिस्तान दोनों हैं। इसके अलावा हम देखते हैं एक यूनिक अलग सा एक देश है, उसका नाम है, हम कहते हैं आ, जो है यहाँ पे इजराइल ले लीजिए। तो भारत, पाकिस्तान और इजराइल तीन देश हो गए। उसके बाद चौथा देश है नॉर्थ कोरिया, जिसने पहले एनपीटी में साइन किया था लेकिन बाद में अपना नाम वापस ले लिया, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे उसने वॉयलेशन भी करता है, नॉर्थ कोरिया जान ही रहे हैं, बहुत जो है वहाँ का वो कंट्री थोड़ा अजीब सा है, उसका रूलर भी बहुत अजीब का है, है ना। वो नाम किसी को बताने की आवश्यकता है नहीं, आप सभी जानते हैं, है ना, किम जोंग उन को। अब बात ये होती है कि पांचवा देश कौन सा है। पांचवा देश है साउथ सूडान, जो अभी हाल ही में बना है साउथ सूडान। तो इसमें हम देखते हैं क्या है कि ये पांचों देश है ना, पांचों देश का आगे मैप भी है हमें और क्लियर हो जाएगा। एनपीटी को आगे कंटिन्यू करते हैं। 1968 में ये ट्रीटी बनी थी और 1970 से ये स्टार्ट हुई। अब याद रखिएगा टोटल 190 कंट्री है जिसमें भारत शामिल नहीं है, और ये ईयर जब लागू हुआ तब आप देख रहे हैं, आप इसी के बाद जो है हमने दोनों न्यूक्लियर टेस्ट किया है। अगर एनपीटी में साइन कर लेते तो हम बाध्य हो जाते साइन, मतलब हम क्या है हमारी मजबूरी होती है, हम किसी भी हाल में हम साइन, हम न्यूक्लियर टेस्ट नहीं कर सकते थे। तो इसलिए भारत ने क्या है अपना एनपीटी पे साइन नहीं किया है। चलिए कुछ मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो है ट्रीटी बता देता हूं, और यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं राष्ट्रीय स्तर के भी और राज्य स्तर के भी, ठीक है। खासकर यहाँ पे जो बड़े यहाँ पे आप देख रहे हैं उनको मैं बताता हूँ कि एक जो है आप देखते हैं सीटीबीटी। सीटीबीटी क्या था, देखो ये जितने भी आप ट्रीटी देख रहे हैं ना, इनका सभी का संबंध न्यूक्लियर वेपन को बढ़ावा देने से रोकना था। उनके क्या है निशस्त्रीकरण या डिसआर्मामेंट या फिर कहा जाए कि न्यूक्लियर वेपन का जो है मिसयूज ना हो, ऐसा करते हुए हम इसमें ट्रीटी बनाए थे, जिसमें हमने शुरुआत में देखा कि 1968 में एनपीटी आया, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, जिसमें भारत साइन नहीं किया। वैसे ही एक आया देखिए है ना, सीटीबीटी कहते हैं। सीटीबीटी मतलब comprehensive nuclear test ban treaty. तो बैन वर्ड आ गया ऑलरेडी, आप समझ सकते हैं। तो भारत ने भी इसमें साइन नहीं किया था, point number one. Point number two, एक हाल ही में अभी नई संधि आई है, इसको आप किताबों में नहीं देखोगे क्योंकि अभी देख रहे हैं ये पिछले वर्ष ही इसे लागू की गई है, 22 जनवरी 2021 को। भारत इसका भी साइन, इसमें सिग्नेटरी कंट्री नहीं है।
तो एनपीटी में भी नहीं, सीटीबीटी में भी नहीं, और यहां पे देखते हैं टीपीएनडब्ल्यू, जिसका मतलब होता है treaty on the prohibition of nuclear weapon, इसमें भी साइन नहीं किया। आपको सिंपल सा पूछता है क्या इसमें भारत हस्ताक्षरकर्ता देश है या नहीं है, तो नहीं है अभी तक देख रहे हैं। उसके बाद देखते हैं एनएसजी। एनएसजी क्या होता है? Nuclear supply group. हमको क्या है, न्यूक्लियर मटेरियल तो चाहिए ना, क्या करने के लिए? न्यूक्लियर एनर्जी बनाने के लिए। यूरेनियम 235 तो चाहिए ना हमको, सबसे बेस्ट टाइप का न्यूक्लियर मटेरियल भाई, जिसका न्यू ऐसा रेडियो एक्टिव एलिमेंट जिसका आपका जो कहा जाए कि न्यूक्लियस या नाभिक ज़्यादा अनस्टेबल होता है, ज़्यादा अस्थायी होता है, वो आसानी से टूटता है और वो उतना ही अच्छा न्यूक्लियर मटेरियल होता है। तो यूरेनियम 235 जो है सबसे बेस्ट न्यूक्लियर मटेरियल है। तो हमको क्या है, भारत में यूरेनियम तो ज़्यादा मिलता नहीं है, थोरियम मिलता है, लेकिन थोरियम बेस्ड टेक्नोलॉजी भारत के पास नहीं है या हम अंडर डेवलपिंग फेज में हैं। तो इस बात को थोड़ा आप फोकस करिएगा कि भारत एनएसजी का मेंबर नहीं है, लेकिन ट्राई जरूर किया है। हम कई बार ट्राई किए हैं, रिसेंटली भी ट्राई किए हैं, लेकिन उसमें प्रॉब्लम कौन क्रिएट करता है? चाइना। अब एनएसजी का मेंबर होने पर क्या होते हैं, जो मल्टीलैटरल जो न्यूक्लियर जो है मटेरियल का हम एक्सचेंज कर सकते हैं या फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और हम क्यों, हम यहाँ पे समझिएगा एनएसजी के मेंबर क्यों नहीं बन पा रहे हैं, क्योंकि हम एनपीटी पे साइन नहीं किए, हम सीटीबीटी पे साइन नहीं किए। तो हमको न्यूक्लियर मटेरियल कोई क्यों देगा? अगर देगा तो ये हमारे पास, हम कोई बाध्य नहीं, हमने साइन तो किया नहीं है, हम न्यूक्लियर मटेरियल बनाएंगे, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाएंगे और बहुत सारी चीजें करेंगे, ठीक है, लेकिन हमने इसका, हम इसका मेंबर नहीं है। हम ट्राई जरूर कर रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है आपका चाइना, ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। अब आता है एक और एमटीसीआर। एमटीसीआर की स्टोरी भी बहुत इंटरेस्टिंग है। ये आया था 1987 में। भारत जो है रिसेंटली इसका जो है सिग्नेटरी कंट्री बन गया। नीचे के दोनों देख रहे हैं, इसमें भारत क्या है, आ, भारत ने क्या है, इसका मेंबर ऑलरेडी शामिल हो चुका है। लेकिन इसके पीछे इंटरेस्टिंग स्टोरी समझिए। MTCR missile testing control regime जो है ये आया था 1987 में, है ना। और इस समय क्या, इसके जस्ट पहले हम देखते हैं कि भारत अपना क्या है मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम स्टार्ट किया था वर्ष 1983 में। कौन सा था? आईजीएमडीपी जानते हैं, integrated guided missile development programme, integrated guided missile विकास कार्यक्रम डॉक्टर कलाम के नेतृत्व में ये हमने प्रोग्राम स्टार्ट किया था, जिसमें कि हम 5 प्रकार की मिसाइल बनाने का टारगेट रखे थे, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश। आप जानते हैं इन सभी को। तो ये जो इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया था, ठीक है, इंदिरा गांधी ने फ्री हैंड दिया था डॉक्टर कलाम को, और भारत अपना इंडिजिनस स्वदेशी 5 मिसाइल बनाने का सपना देखा और 1983 से स्टार्ट किया और वर्ष 2008 तक इसे समाप्त किया। उसे हम आईजीएमडीपी प्रोग्राम कहते हैं। एग्जाम में पूछा जा चुका है कई बार।
तो ये एमटीसीआर कौन सी बला है? ये एक ऐसी ट्रीटी थी जिसमें कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम बैलिस्टिक मिसाइल और जो भी न्यूक्लियर मटेरियल को ले जाने वाला ऐसे मिसाइल को हम बैन कर रहे थे उसके डेवलपमेंट को लेकर। मतलब कोई भी कंट्री एमटीसीआर का मेंबर अगर है तो वो बैलिस्टिक मिसाइल नहीं बना सकती थी। भारत इसमें उस समय तक कोई ऐसा जो भारत तो अभी भी रिसेंटली जो है ज्वाइन किया, अभी ईयर बताता हूं आपको। तो यहाँ पे उस समय एमटीसीआर जब ट्रीटी लाई गई थी, हम अपना परमाणु, हम अपना जो है मिसाइल विकास कार्यक्रम स्टार्ट कर चुके थे और भारत ने इसको आंख दिखाते हुए, खासकर यूरोपियन कंट्री के द्वारा ये लाया गया था, तो उनको आंख दिखाते हुए हमने अपना न्यू, अपना क्या है आपका जो है मिसाइल डेवलपमेंट किए। और भारत के पास जो है लंबी दूरी वाली मिसाइल, जो आपको पता है ना कि पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल और नाग और आकाश, तो पृथ्वी, अग्नि ये दोनों क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल है। पृथ्वी का रेंज कितना है, डेढ़ सौ, पृथ्वी वन, पृथ्वी टू ढाई सौ, पृथ्वी तीन जो है साढ़े तीन सौ, मोटा मोटा अगर हम रेंज कहें तो। पृथ्वी, और उसके बाद अग्नि सीरीज की देखते हैं, अग्नि सीरीज का रेंज तो छह हजार आठ हजार किलोमीटर तक है, है ना, आठ हजार से भी ज्यादा है। पृथ्वी का कम है लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल है, लेकिन अग, जो है अग्नि सीरीज का तो इंटर कॉन्टिनेंटल है, दो महाद्वीप के बीच की दूरी को ट्रेवल करने वाली जो है मिसाइल है और इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल है, तो इसमें चाइना का एरिया भी कवर होता है, दूसरे और हमारे, हालांकि बाकी जगह हमारे उतने इनेमी वाले दुश्मन वाले कंट्री नहीं है, लेकिन चाइना और पाकिस्तान को हमारे उनका इलाज करने के लिए हमारे पास पर्याप्त जो है साधन है। ब्रह्मोस है लेकिन वो तो क्रूज है, और जब अग्नि बात करते हैं तो वो है आपका जो है आपका बैलिस्टिक है। तो भारत के बाद दो शक्तिशाली जो मिसाइल है उसका एक का नाम क्या है, बैल जो है अग्नि और अग्नि सीरीज के मिसाइल, और दूसरा देखते हैं आपका ये क्या है, ब्रह्मोस है। ठीक है, बात याद रखिएगा। तो एमटीसीआर को आंख दिखाते हुए हमने हमारा मिसाइल विकास कार्यक्रम को पूरा किया है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो इस एमटीसीआर का जो है मेंबर भारत अभी रिसेंटली बना है। वासेनार व्यवस्था भी देखते हैं कि ये जो है इसमें भी भारत अभी रिसेंटली ज्वाइन किया है। आप लिख लीजिए दोनों का, ऊपर के बाकी ट्रीटी तो देख ही रहे हैं कि उसमें भारत मेंबर नहीं था, लेकिन ये दोनों का जो है भारत मेंबर रहा है अभी रिसेंटली। मैं ईयर आपको बता देता हूं, तो ये ईयर है आपके पास, मैं आप लोगों के लिए लेकर आया, that is आप लिखिएगा कि वासेनार जो है वर्ष 2017 में, ये 2017 में भारत शामिल हुआ है और एमटीसीआर में भारत 2016 में शामिल हुआ है। ठीक, ये बात याद रखिएगा। क्लियर हो गया आप सभी को? आगे बढ़े, आपको एनएसजी में कितने मेंबर है कहा जाए तो 48 मेंबर है, ठीक है, याद रखेंगे। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं आज का हम आगे की ओर, तो देखते हैं ये जो आपका मैप देख रहे हैं, इस मैप में यही वो बात है जिसको आपको दोबारा मैं नहीं बताऊंगा। सिंपल सा जो रेड वाले जो कंट्री देख रहे हैं तो इंडिया, पाकिस्तान, इधर देख रहे हैं इजराइल, है ना, और जहां पे देखते हैं एक साउथ सुडान भी है, और आपके देख रहे हैं क्या है, यहाँ पे एक देख रहे हैं कि येलो कलर में देख रहे हैं आपका नॉर्थ कोरिया, तो वन टू थ्री फोर और एक साउथ सूडान, इस प्रकार देख रहे हैं, छोटा सा है इसलिए नहीं दिख रहा है। तो ये जो पांच ऐसे कंट्री हैं जिसने जिनका जो है जो एनपीटी पे नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी पर साइन नहीं किए हैं, कभी ये न्यूक्लियर बॉम्ब बनाएंगे भी तो एनपीटी के मेंबर नहीं है, तो इनको जो है इंटरनेशनल बैन लगेगा और इंटरनेशनल लेवल पे ये सब चीज़ें होंगी। हाल में ईरान भी अपना न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए प्रयास कर रहा है। अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या ईरान जो है एनपीटी पे साइन किया है, यस और नो। ठीक, तो चलिए आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं हम। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि एक और टास्क देखे जा रहा हूं मैं, नेक्स्ट क्लास में इसे बताऊंगा। ये है आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया था नाग मिसाइल जो एटीजीएम है उसका नेक्स्ट वर्जन का नाम है हेलिना, और एक वर्ड आ रहा है संत, एस ए एन टी। इसके बारे में खास बातें मैं अगली क्लास में बताऊंगा, ठीक है। ये आपके लिए मैं टास्क देके जा रहा हूँ, क्यूरियोसिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिएगा। ये भी लेटेस्ट जो है हमारा जो डेवलपमेंट है वो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आप करंट पे पढ़ेंगे ही फ्यूचर में इसे, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, आज का जो सेशन समाप्त करें इससे पहले एक एमसीक्यू है और ये एनवायरनमेंट सेक्टर से है, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन आपको राष्ट्रीय स्तर के पेपर में देखने को मिलेगा। राज्य स्तर का पेपर यदि डिफिकल्ट रहा तब इसे देखने को मिलेगा, ठीक है, जैसे कि अभी पिछले वर्ष का ऐसा डिफिकल्ट पेपर था। तो यहाँ पे लिखा है गाडगिल समिति रिपोर्ट और कस्तूरी रंगन समिति रिपोर्ट किससे रिलेटेड है? क्या कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म संवैधानिक सुधारों से है, गंगा के गंगा एक्शन प्लान से है, है ना, इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर से है, या वेस्टर्न घाट के संरक्षण से है? तो बहुत आसान सा प्रश्न तो नहीं है, लेकिन याद रखिएगा Environmental एंगल से है। आपको पता है कि भारत का पश्चिमी घाट, वेस्टर्न घाट जो है, वहां पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है, huge, that is famous for biodiversity, mega biodiversity वाला जोन है। तो उन एरिया में Environmental डिस्ट्रक्शन के कारण जैव विविधता को जो लॉस हो रहा था, जो नुकसान हो रहा था, उसको लेकर जो समिति बनी थी उसका संबंध क्या है, यही गाडगिल समिति रिपोर्ट और कस्तूरी समिति रिपोर्ट में ये है, ठीक है। तो इसका संबंध किसके साथ है, पश्चिमी घाट के संरक्षण से संबंधित है। क्लियर हो गया? तो I hope ये सभी बातें आज का समझे होंगे। आज का मैं ट्रिक के तौर पे वही नाग मिसाइल ही आप समझ लीजिए। हालांकि आने वाले सेशन में हम कुछ और इंटरेस्टिंग सा पार्ट इसे बनाने का प्रयास करेंगे। किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीक में कुछ और इंटरेस्टिंग करंट अफेयर के साथ। Thank you so much, have a nice day.